जो शिक्षक संघ है उसमें एक दो एक दो लोग ऐसे घुस आए हैं जो शिक्षकों का भला नहीं चाहते, वो भारतीय जनता पार्टी का भला चाहते हैं। तो शिक्षक लोग ये तय कर रहे हैं कि उनके साथ रहेंगे नहीं रहेंगे, लेकिन ये तय है कि नीतीश कुमार जी जितनी समस्याएं हैं उसका समाधान करेंगे। ये शिक्षक संघ के कुछ लीडर ऐसे हैं जिन्होंने दस-दस बिल्डिंगें खरीद ली हैं। भाई ये कहाँ से पैसा आ रहा है आपको?
नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। शिक्षक अभ्यर्थी के साथ साथ नियोजित शिक्षक जो हैं वो काफ़ी नाराज़ चल रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से डोमिसाइल नीति को लेकर के बिहार की सियासत भी गर्म हुई और तमाम जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं वो भी काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहे थे। उसके बाद मानसून सत्र जब चल रहा था, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने ये बातें कही थी कि शिक्षक संघ के जो लीडर हैं उनसे वार्तालाप की जाएगी, बातचीत की जाएगी, उन लोगों को बुलाया जाएगा। मगर अब तक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किसी भी शिक्षक संघ के लीडर से कोई वार्तालाप नहीं की है। कई सवाल उठ रहे हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए JDU MLC doctor Khalid Anwar ji हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने भी सदन के अंदर ये बातें कही थी कि तमाम शिक्षक संघ के जो लीडर हैं उन्हें बुलाकर बात किया जाएगा और जल्द ही कोई समाधान जो है वो निकाला जाएगा, मगर अब तक कोई वार्तालाप नहीं हुआ।
देखिए, ये कहना बिल्कुल सही नहीं है कि शिक्षक नाराज़ हैं, गुस्से में हैं। देखिए, शिक्षकों की उम्मीदें हैं नीतीश कुमार जी से, बहुत सारी उम्मीदें हैं। उन्होंने देखा है कि जो कुछ भी किया है नीतीश कुमार ने हमारे लिए किया है, इसी सरकार ने किया। तो जो करता है उससे उम्मीदें होती हैं और चाहते हैं कि हो, और वो जानते हैं, शिक्षक जानते हैं कि नीतीश कुमार जी जो उनके डिमांड्स है उसको पूरा करेंगे और आगे बढ़ाएंगे। जो बात आप कह रहे हैं कि मुलाकात नहीं, मुलाकातें बहुत हुई हैं और शिक्षक लीडरों से जो ग्रेजुएट टीचर्स से आते हैं चुन करके, उनसे नीतीश कुमार जी ने मेरे सामने बात की और कई शिक्षकों से बात की है। हुआ क्या है कि जो शिक्षक संघ है उसमें एक दो एक दो लोग ऐसे घुस आए हैं जो शिक्षकों का भला नहीं चाहते, वो भारतीय जनता पार्टी का भला चाहते हैं। तो शिक्षक लोग ये तय कर रहे हैं कि उनके साथ रहेंगे नहीं रहेंगे, लेकिन ये तय है कि नीतीश कुमार जी जितनी समस्याएं हैं उसका समाधान करेंगे। तमाम शिक्षकों से, उनके जो शुभचिंतक हैं उनसे मिलेंगे, बात करेंगे। लेकिन ऐसे नेता जिन्होंने शिक्षकों को गिरवी रख दिया है भारतीय जनता पार्टी से, उससे मिलने में हम लोगों को गुरेज है।
के के पाठक तमाम जो शिक्षक संघ के जो लीडर हैं उन तमाम लोगों का डिटेल जो है वो मंगवा रहे हैं, इसके पीछे की मंशा क्या है?
देखिए, मंशा क्या है कि जो लीडर होता है, हम लोग भी लीडर, हम लोग की भी डिटेल होती है हर जगह, लेकिन वो लोग डर रहे हैं। जो लोग नेता हो गए हैं और शिक्षकों से पैसा वसूल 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 करके बड़ी बड़ी दौलतें बना ली है। पता है, मुझे पता है, ये बताया ये गया है कि शिक्षक संघ के कुछ लीडर ऐसे हैं जिन्होंने दस-दस बिल्डिंगें खरीद ली हैं। भाई ये कहाँ से पैसा आ रहा है आपको?
तो डिटेल तो जमा करना पड़ेगा। और इंतज़ार कीजिए, आप शिक्षकों का भला कर रहे हैं या अपना भला कर रहे हैं या किसी पार्टी से जो है ना घूस लेकर के शिक्षकों का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सब पता चलेगा। अभी वक्त आने दीजिए।
अच्छा, कहा जा रहा है डोमिसाइल नीति को लेकर कि CM Nitish Kumar पीएम का सपना देख रहे हैं, यही कारण है कि डोमिसाइल नीति जो है वो हटाएंगे।
नहीं, डोमिसाइल नीति पहले से थी। और एक बात समझ लीजिए कि बिहार के लोग दूसरे स्टेट में काम करते हैं या नहीं करते हैं। इस नीति का मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि अगर हमने ओपन किया है सब लोगों के लिए तो पहले से था। माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये बात कही कि भाई हमारे बिहार के लोग बड़ी तादाद में दूसरी जगह नौकरी कर रहे हैं, दूसरी जगह के लोग तो एक परसेंट भी बड़ी मुश्किल से आते हैं, तो क्या हम इतने लोगों को रिस्क पे लें, दाव पे लगाएं? तो ये रहेगी और सभी लोगों के लिए ओपन है, रहेगा, इसमें कोई किसी को समस्या नहीं।
पर बिहार में भी तो बेरोजगारी है, उनका क्या?
नहीं, बिहार में बेरोज़गारी इसलिए बिहार के नौजवानों को रोज़गार दिया जा रहा है, सबसे ज़्यादा रोज़गार बिहार में दिया जा रहा है और बिहार के नौजवान दूसरे स्टेट में भी रोज़गार करते हैं, जाते हैं, उनको अच्छा लगता है दूसरे स्टेट में जाना। तो अगर हम ये करेंगे कि हम बिहार के बाहर के लोगों को नहीं आने देंगे तो जो हमारे बच्चे, हमारे लोग दूसरे स्टेट में काम कर रहे हैं, उन, उनके बारे में भी तो सोचना है, वो भी तो बिहारी है।
यानी दूसरे स्टेट अच्छा लगता है इसलिए जाते हैं।
तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि हम माइग्रेट करें, दूसरी जगह जाएं, काम करें, फिर आएँ। अपने समाज में रह के हम काम नहीं कर पाते हैं, अपने लोगों के बीच में काम नहीं कर पाते हैं, रिश्तेदारी में ज़्यादा वक्त चला जाता है, घूमने फिरने में, दावतें करने में, तो निकल जाते हैं बाहर दो चार पाँच साल के लिए।
तो आपने सुना खालिद अनवर को स्पष्ट रूप से कहते नजर आ रहे हैं कि पहले से डोमिसाइल जो नीति है वो तमाम लोगों के लिए लागू थी और अब तमाम बिहार के बाहर के भी जो युवा हैं वो बिहार में आवेदन कर सकेंगे। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।